अगर आप लोग ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो जाके उस वीडियो को देखें इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टुदेन्ट मौपप रौन में पाटीसिपेड कर सकते हैं रिजिस्टेशन कैसे होगा मौपप रौन की कौशलिंग कैसे होगी इसमें हम पूरा प्रोसेस इस वीडियो में जानने वाले हैं आपके मन में बिहार मेडिकल काऊंसलींग यूजी मै को लेकर के जो सारी चीज उस वीडियों में डिसकस करने वाले हैं। तो वीडियों कमसे और वीडियों करें। सारी चीज वीडियों के लाईइक वीडियों निल्कर चैनल को चांगी आंवें सुर्ण भाइं। पास्ट और रेगुलर अपडेट्स सभी एक्जाम को ले करके देखने को मिलेगा अभी जो आल इंडिया के जितने भी सेंटर इंवर्सिटी है उसका एक एक्जाम होगा जिसका नाम है सीउसेट उसके बारे में भी नोटिफिकेशन जो है मैं अपने टेलिग्राम चैनल पर र चैनल साइंस और एनिवल हस्मैंटरी में एडमीशन होना है प्राइवेट और गोर्मेंट कॉलेजेस जो है जिसमें सीट बचा है उसके बाद इसमें फर्म ऑनलाइन करना होगा ठीक है स्टुएंट इसके बारे में हम जान लेते हैं वीडियो को पूरा देखियेगा कहीं आ में WhatsApp के माध्यम से या Instagram के माध्यम से आप अपना query हमें भेज सकते हैं ठीक है मैं आपके query का reply instant करूँगा ठीक है student तो यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं कि यह जो notification है यह जारी किया गया है कल ठीक है यानि 23 तारीक को notification मौप अप राउंड के रिगार्डिंग वो इंडिया के किसी भी medical college में admission ले लिया है वो मौप अप राउंड के लिए eligible नहीं है ठीक है student अगर आपने first second round या इंडिया के किसी भी government private dental college में admission ले लिया है तो आप BCC UZMAC मौप अप राउंड counseling के लिए eligible नहीं है आपका form भरना जो है वो बयार्थ हो जाएगा ठीक है UZMAC counseling जो होगी वो offline counseling होगी ठीक है आप form online करेंगे form online करने के बाद merit list का PDF आएगा ठीक है उस PDF में आप अपना roll number check करेंगे roll number check करेंगे उसी के उपर date लिखा रहेगा date लिखा रहेगा उस date को आपको केटोगरी वाइज जो है वो मेरिट लिस्ट में रॉल number रहेगा केटोगरी वाइज ठीक है आपकी से बिलोंग करते हैं उस केटोगरी में आपका roll number रहेगा roll number रहता है अगर नहीं है तो बिलकुल भी आपका चांस नहीं है मेरिट लिस्ट में अगर जितने भी एस्टोएंट का roll number रहता है ऐसा नहीं है कि सबका एडमिशन होई जाएगा जितनी seat खाली रहेगी उतने ही एस्टोएंट का एड्मिशन होगा बाकी का एड्मिशन नहीं होगा ओफलाइन काउंसिलिंग जो होगी यह IES भवन बोड ओफिस जो है पतना एयरपोर्ट के पास वहाँ पर होगी ठीक है स्टुडेंट जो सीट खाली रह गई है सकेंड राउन की काउंसिलिंग के बाद जो 13 से लेकर के 16 त एड्मिटेंट इन गौर्मेंट प्राइवेट मेडिकल कॉलेज ठीक है जो स्टुडेंट फर्स्ट या सकेंड राउन्ड में यूजी मैग का फॉर्म फिलप किये थे उनको फर्स्ट सकंड राउन्ड में कोई कॉलेज नहीं मिला है वो स्टुडेंट जो है इलिजिवल है किसी भी इंडिया के कॉलेज में एड्मिशन नहीं लिए है वो भी मॉप अप राउन्ड के लिए इलिजिवल है ठीक है स्टुडेंट सीट मैट्रिक्स जो है बी सीच के ऑफिसियल वेब साइट पर 23 तारीक यानि 24 तारीक को आज जो है वो सीट मैट्रिक्स आज आएगा ज नेक्स वेडियो में हम आपको स्टेब बाइस बताएंगे कि कैसे आपको काउंसिलिंग के लिए रेजिस्टेशन जो है वो करना है ठीक है ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी में आप रेजिस्टेशन करें और कुछ गल्ती जो है वो कर जाए ठीक है पहले आप रूल को समझ तक है एक चीश हूछ उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको कैसे करना होगा ओन्लाइन करने के लिए सबसे पहले आपक्पर रेजिस्टेशन करना होगा आपको अपना एकॉछू अपटी वेट करना होगा पर्सनल इन्फॉरमिशन डालना होगा फोट्यु सिंग्नी सब्सक्राइब करना होगा सिर्फ आप कहीं एड्मिशन नहीं लिए इंडिया सब्सक्राइब कर देंगे इसको आपको प्रिंट करके रख लेना ठीक है काउंसलिंग में इसकी जरूरत जो है वो पर सकती है ठीक है सब्सक्राइब कर सकते हैं आप उसको सही कर सकते हैं अगर आप फर्म भर देते हैं तो आपका जो फी है जो अप्लिकेशन फी है वह आपस नहीं होगा ठीक है स्वेरेंट बोर्ड विल नोट रिसिवर फोर एन इंटर पोश्टल बैंकिंग शिस्टम अगर आपका पैमेंट फस्ट जाता है या कोई बी चीजे हो जाती है तो इंडिया नीट जो डाटा प्रवाइड कर वाएगी आप जो फॉर्म भी लेंगे उसके बेस पर आपका मेरिट लिस्ट जो है वह तैयार किया जाएगा ठीक है स्ट्रेंट कुछ इंपोर्टेंट डाकुमेंट्स जो है वह आपको सहेज के रखने हैं जैसे की औरिजनल मार्क सीट से काम चल जाएगा रेजिडेंस कास्ट सर्टिफिकेट रखना है उसके बाद आपको पासपोर्ट साइज फोटो अधार कार्ड और जो भी डॉकुमेंट है उरिजनल उसको लेकर के रहना है उसके बाद आप जिस क्याटोगरी से एडमिशन लेंगे डिसिवल को सकते हैं यह जो है आपका ओलनाइन रेजिस्टेशन करने का डेट है 31 टक लाशडेड है फर्म ओलनाइन कर सकते हैं अगर वनने के टाइम को गलती हो जाती है तो एक तारीख को इसको सही कर सकते हैं मैरिट लिस्ट आपका तीन अप्रेल को आएगा मिस 3-4 यहाप राउंड merit list आएगा जो merit list आएगा उसी में आपका date रहेगा कि कब आपको merit list counseling के लिए जाना है student एक बात और ध्यान रखना है जो भी student private medical mbbs में admission लेना चाहते हैं उनको 12 लाक रुपईया का dd जो है bank से बनवा के ले जाना है ठीक है dd कैसे बनेगा ठीक है dd बनता है आपका जिस bank account में जिस bank में account है उसमें पैसा रहना चाहिए उसी वही bank account से आपका dd बनेगा ठीक है आपके किसी relative का है तो आपका dd जो है वो board office के बिहाप में बनेगा ठीक है अगर आप dental college में admission लेते हैं तो 50,000 का dd बनेगा demand draft बनेगा ठीक है उस पर मैं videos बना दूँगा कि कैसे dd आपको बनवाना है ठीक है student उसके बाद चलिए जान लेते हैं कि मॉप आप राउंड counseling का क्या process है seat allotment कैसे होगा ठीक है तो student क्या होगा merit list जब आएगा merit list आने के बाद आपको document verification के लिए जाना होगा सभी document ले करके जिस दिन आपको बुलाया जाएगा ठीक है जब आप वहाँ जाएंगे तो आपको roll number wise serial wise आपको mic पर announce किया जाएगा ठीक है आप जाएंगे आपको वहाँ पर बताया जाएगा कि इस college में MBBS का seat खाली है गौर्मेंट के लिए आपको मिल सकता है private में ये मिल सकता है BDS में ये मिल सकता है ठीक है अगर आपको admission लेना है तो वहीं आप DD submit करेंगे गौर्मेंट लेना है तो कम पैसा लगता है अगर गौर्मेंट में लेंगे तो आपका original document जो है वो भी जमा हो सकता है मौप प्राउन में ये ध्यान नहीं है आपका original document भी जमा हो सकता है ठीक है वहीं पर आपको पता चलेगा वहाँ पर जाने के बाद अंदर में कि कौन-कौन से college में seat खाली है किस course के लिए seat खाली है college पशंद नहीं है वहीं से आपके घूम के वापस आ सकते है अगर किसी category में by chance seat फूल नहीं हो पाता है तो वो seat दूसरे category के दे दिया जाता है जैसे कि मानें कि BC category का दो seat बच गया तो अगले दिन जो है वो unreserve की counseling है तो BC के seat जो है वो unreserve को दे दिया जाएगा ठीक है student आने वाले next video में हम बात करेंगे कि आपका कितना rank है तो mop up round tongue admission जो है वो हो सकता है ठीक है आप लोग हमारे telegram और YouTube के साथ जूरी रहें चैनल को subscribe कर ले और bell icon दबा ले ठीक है हमें WhatsApp पर message करें या हमें telegram पर भी पूछ सकते हैं सारा link जो है वो description box में दिया गया है तो चलिए मिलते हैं next video में next update के साथ एक और doubt है student का कि सर अगर हमें private college में admission लेना है तो कितना marks तक आपका admission हो जाएगा तो student मैं एक बात बता दूँ अगर आपने need qualify किया है तो मैं दावे के साथ कहता सकता हूँ बिहार के private college में आपका admission हो जाएगा ठीक है अगर आपको private college में admission लेना है तो किसी counselor या expert से आप सलाह ले ले तभी आप private college में admission ले ठीक है क्योंकि वहाँ पर bond वगेरा sign करवाया जाता है अगर आप बीच में college छोड़ते हैं तो आपको 25 से 30 लाक रुपया penalty देना पड़ेगा ठीक है इस पर मैंने video जो है वो बना दिया ठीक है government college के लिए कोई penalty नहीं है बिहार में तो चलिए मिलते हैं next video में next update के साथ किन्य student को कोई कोईरी हो एक्सपर्ट से बात करनी हो तो लिए स्किप्सर वाक्स में नम्मर दिया गया है उस पर आप call करके बात कर सकते हैं प्राइवेट कॉलेज के लिए आप अपने जो counseling है उसको sit जो है वो book करा सकते हैं अपने मन पसंद प्राइवेट कॉलेज में तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ थेंक्स फूर वाच्चिंग ओप यू लाइक इस वीडियो जो भी student हमसे कल मिलना चाहते हैं गांधी मैदान में तो हमारी expert की team कल गांधी मैदान भी पटना में आ रही है आप लोग आ सकते हैं सारा अपडेट आप सबों को टेलिग्राम के माधियम से मिलेगा थेंक्स फूर वाच्चिंग